परदान मंतरी किसके लिए वोट करें? मोदी जी की भी है और बालियान साब की भी है नमस्कार बहुत स्वागत है आप सभी का नियूज नेशन पर आप देख रहे हैं मोदी परदेश का मूड और मैं हूँ आपके साथ अम्रितागर्ब और आप समझ गए होंगे कि हम कहा हैं इस वक्त हम मुझफर नगर की गुड मंडी में हैं और ये गुड मंडी एशिया की नमबर वन गुड मंडी बताई जाती है प्रधान मंत्री को लेकर यहां के लोगों के मन में क्या है ये भी जानेंगे और समझेंगे लोगों के मन की बात कि वो प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी की 26 से कितने मुतमईन है उनकी पॉलिसी से कितने सैटिसफाइड है उनकी गैरेंटी पर यहां के लोगों को कितना भरोसा है, कितनी इस गैरेंटी की वो गैरेंटी लेते हैं और मुझफर नगर की अगर बात करें तो यहां कितने काम हुए है, गुड मंडी में कितना काम हुआ है, किसान यहां खुशाल है के नहीं और तमाम जाती हैं समिकरन क्योंकि यहाँ पर आपको जाट वोट बैंक मिलेगा यहाँ पर मुस्लिम वोट बैंक भी है तो हर वोट बैंक यहाँ है महिलाएं है नौजवान है उनसे भी जानेंगे रोजगार महिला किरसोई चूला चौका कितना कामिया हुआ है तो इस से हैं क्या लोगों के मन की बात आई ये जानते हैं मुझफर नगर के लोगों से तो राजनीतिक पंचायत को समझने के लिए गुड मंडी से बहतर जगा नहीं हो सकती यहाँ पर आपको वैपारी वर्ग यहाँ पर आपको किसान जाट और तमाम तरह के लोग आपको मिल जाएंगे तो हर वर्ग क्या सोचता है मौझदा सरकार के बारे में प्रधान मंत्री की च्वी कैसी है क्योंकि अगर इस बार वोट होगा तो कि या बालियान सहाब की है एक पर से लेके नीचे तक काम सही हो रहा बढ़िया हो रहा थी ओराजी कोई नहीं लगती कोई प्रधान मंत्री अगर बात करूं 2024 में किसको लाना चाहते हैं इतना अब्रप्ट क्यों है कि मोधी कोई और क्यों कारिया अच्छा करते हैं गरीब से गरीब आदमी का सबका विकास से ल रहा है चोटी से चोटी हो चोटी से चोटी तब के तक जा रही है सब खुष योगी जी का डंड़ा बहुत बढ़िया क्राइम खतम राम राज्य अच्छा एक मुझफण नगर की और खास बात है कि अगर मुझफण नगर किया बात करें तो यहां के लोगों नो हर पार्टी को मौका दिया है पिछले दस साल से जरूर यहां पर बालियान लगातार चुनके आए हैट्रिक हो लेकिन इस बार की हवा क्या है यह लोगों से जान लेते हैं क्या यह प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की ही होगी या फिर बालियान सहाब की भी होगी सर क्या लगता है आपको अब तक MP कि सीट की अगर बात करें तो दो दो बार तो इंसान मंडी में और पाड़े हैं तो यहां तो किसान मंडी में आते कि शुदान में वह तो एक उतपद में गिनते हैं इसको योगी जी गिनते हैं मोधी जी भी तो गिने मोधी जी तो नहीं इसको गिनते तो थी पर इतना सुरक्षित कभी महसूस नहीं हुआ जितना हमें अब महसूस दे रहा एक मोधी सरकार के आने से यह था है जो बिरादरी का ताना बाना था इन लोगों ने वो कम किया मतलब हमारे मन में जो था तो एक इनों ने यह कम किया दो चीज इनों ने किया और तीसरी कि क्षिते बार है कि क्या सरकार को रिए उसक्रा को नुकसान हमेरे व्यापारि का TYD में लिया है तो जो बाहर से बाद сеas Rouge की शरी है वह बन्ध हो जाएगी do मैंडिकल की वैवस्था कोई और मुझास्था स्कूल कॉलिण की समस्या है को ट्रेंड की सभी है सोरीरस शरकार खुक्राइब को शरकार को सबस्तों से हो रही नरा की रोजगार ने में 2 है किAhवी प्लिस का पर उसका पर हमारी जो इंडरस्टी है बलकि उसको और नुश्चान हुआ पॉलूशन को लेगे तो अब मंत्री जी ने दुबारा उस पर प्रियास कर रहे है और यह सर्वे हो रहा है कि इसको हमारी इंडरस्टील एरिया को और मुझवफननगर को निकाल दिया जाए ताकि यहां पर रोज कर दो से यहां निजात पानी की समस्या खतम हो चुकी है इस बार कहन होंगे परधान मंत्री इसके लिए वोट क्योंकि अच्छा काम क्या लोगों के लिए प्रेना श्रोथ हैं बच्चों के लिए बड़ों के लिए कितनी पहला परधान मंत्री है जो 24 गंटे में 20 गंटे का कि हम जैसों के लिए सब के लिए प्रेना का सोत है देश वक्ती जिस आजमी के अंदर देश का सेवक है प्रधान मंत्री बाद में प्रधान सेवक समस्के जो मेहनत करते हूं कि उनसे हम बहुत प्रस्टनली भी अपने मुट साइज थे तो कह रहें चीन कबजा कर रहें अभ बहुत अच्छी गर रखें चलने फिरने में बहुत आसानी है अब दिल्ली अगर जाते हैं शामली से दिल्ली जाते तो पढ़ी पतु गूम कर जाते यह मुझे फनकर कौमें ते जब दिल्ली जा जाता हाँ इतनी पुरी सड़के थी आज तस साल में हुआ है और कभी निया पहले सड़की नहीं दिखाए देती ती गड़े गड़े दिखाए देते था एक मास्टर स्ट्रोक बीजेपी के लिए साबित हो सकता है आपको लगता है कि एंडिये में आरेली का जाना सपा के लिए बड़ा नुकसान है अच्छा वोट नहीं करेंगे करेंगे वोट दो आदमी साथ लेकए जा रहे हैं तो इससे बेतर क्या होगा हमारे बच्चों के लिए जो हमारे गुढिया है आप जैसी उनके लिए से बेतर क्या होगा है कोई डर गया किना जो चोई आप इंसे कोछेरा सरकार से खुश है नहीं आप पूछो है आप इंसे जितिसरी ने हम तो बाल यान यान पाल यह लेंगे अपने को मैं भी खुद बाल यान उना करें हम एसा थोड़ी के साथ जुड़ा मजफर नगर उसका नुकसान हुआ फाइदा हुआ नुकसान हुआ एक तो मारी गोड़ा गाड़ी है सब बेकार होगी ट्रेक्टर बेकार हो लिए पुलिस वाड़े चंकरने लगे ते गाड़ियों को पकड़के पंच-पंच-पंच-जार के चलान काटने लगे ते अब मालो गाड़ी बिल्गुन नहीं पड़ी अरुआ होगी 15 साल पुरानी क कुछ लोग पीछे खड़े उनसे चलते हैं पूछते उनसे बात करते हो क्या कह रहे हैं कि आए ताओ इधर तो आओ अच्छा भाग लिए गिर गए गिर गए गिर गए इसमें जो काम मोदी जी ने किये हैं तीसरी बार भी सभी जनता का मन है एक्स वाई जाड इसमें सभी आगे तो 400 पास तो है उसमें देखना यह कि यह लोग कहां तक ठैरते हैं जो मुख्य प्रक पर है कुछ यह नहीं वह देखना है बीजेपी सरकार तीसरी बार बनेगी जो अखिलेश आदव मिल गएं कॉंग्रेस से आई एंडिया गटबंदन इस गटबंदन का कुछ फाइदा होगा अभी तो कोई फैदा नहीं मैडम अगर मैडम पिछली पार बसपा भी थी आरलड से गटबंदन होगा एक तरफ है पुच्छी मैं सारी की सारी सीटे जो है ना गटबंदन पर चलेगे बीजेपी के साथ एक बड़ा मास्टर स्ट्रोक बीजेपी के लिए बिल्कुल मास्ट्रोक है पर मेडम हम फिर भी एक बात कहेंगे कि मोदी जी को 400 पार बहुचा रहे हमारे घन्य के बाहगों 400 पार बोच वादो यह तो होगा यह तो कि मांग हो जाएगा हो जाएगा होना चाहिए इन आब की बार 2400 पार घन्य का दाम और सरकार 2400 पार दाम में 400 पार और सरकार बीजात कर तो मोधी पर देश का मूड क्या है आज यह ट्टोलने के लिए UP के 80 सभा सीटों में से एक मुझफफर नगर हम आये थे और यहां पर बात हमने लोगों से की वैपारी वर्क से की किसानों से की नौजवानों से की और जानने की कोशिश की कि मुझफफर नगर के कौन से मुद्दे हैं जो अभी तक हल नहीं हुए हैं और उनको लेकर उनके नेता स उनकी क्या उमीदे है पश्मी यूपी का ये वो इलाका है जहां से किसान भी धरने पर है आंदोलन पर है तो वो भी एक असर हमें देखने को मिला फिलहाल यहां के लोगों की मन की बाद जानने के लिए पहुंचे थे आप तक पहुंचाई है और मोदी पर देश का मूट के ज परदान मंतरी किसके लिए वोट करें लांट मंतरी मोधी जी होंगे अग्यां मोधी जी की बीएक ट्रीक है और बालियान साब की भी एक ट्रीक है